हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Adhiraj Classes के यूट्यूब चैनल पर। और गाइस, काफ़ी समय से बच्चे मेरे चैनल पर डिमांड कर रहे थे कि वो EVS की तैयारी कैसे करें। देखिए, आज की वीडियो सिर्फ और सिर्फ मेनली EVS को लेकर रहने वाली है। और ये अगर मैं बात करता हूँ सब्जेक्ट कंसर्न की, आपने अगर सिलेबस देख लिया है तो आपको पता होगा सब्जेक्ट कंसर्न आपका 80 मार्क्स का पूछा जाता है और इसमें 20 नंबर की आपसे पूछी जाती है EVS। तो काफ़ी बच्चों का क्वेश्चन था कि सर हम EVS को कैसे पढ़ें ताकि हम 20 में से 20 स्कोर कर सकें। देखिए, काफ़ी स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने यूट्यूब पर कोई ना कोई कोर्स परचेस किया हुआ है या फिर वो कहीं दूसरी जगह से तैयारी कर रहे हैं, तो उनका एक कॉमन क्वेश्चन मेरे पास आता है कि जो भी उन्हें कंटेंट प्रोवाइड किया है क्या वो इनफ है या नहीं। देखिए, गारंटी कोई भी नहीं लेता, लेकिन मैं आपको कहता हूं कि अगर आप NCERT के Chapters पढ़ के जाते हैं तो आप 20 में से 20 पक्का स्कोर कर लोगे। अब ध्यान से समझना मेरी बात को, 2018 का जो पेपर हुआ था उसमें EVS के 20 क्वेश्चन आए थे और 20 के 20 क्वेश्चन NCERT से थे, NCERT से थे। ये गारंटी है मेरी कि अगर आप NCERT पढ़ के जाते हैं तो EVS में 20 में से 20 आपके कहीं नहीं गए। अब सवाल उठता है कि सर NCERT के हमें कौन-कौन से चैप्टर पढ़ने हैं, कहां से पढ़ने हैं, कैसे पढ़ने हैं। देखिए, अभी आप मेरी स्क्रीन पर एक पीडीएफ देख पा रहे होंगे और इसमें क्या है, मैंने सारे चैप्टर को सॉर्ट करके रखा हुआ है कि आपको पॉलिटिकल साइंस में क्या पढ़ना है, ठीक है, आपको हिस्ट्री में क्या पढ़ना है, आपको ज्योग्राफी में क्या पढ़ना है, आपको इकोनॉमिक्स में क्या पढ़ना है। उस पूरे सिलेबस को मैंने डिवाइड करके सारे चैप्टर जो हैं यहाँ पे आपके लिए सॉर्ट करके रखे हैं। साथ के साथ मैंने आपके लिए कि अगर कोई इंग्लिश मीडियम वाला बच्चा है या हिंदी मीडियम वाला बच्चा है, डायरेक्ट आप लिंक को ओपन करेंगे, आपको चैप्टर ओपन हो जाएगा। चैप्टर को आप मोबाइल में पढ़ लो या अगर आप बुक से पढ़ना चाहते हो तो बुक से भी पढ़ सकते हैं। मैंने यहाँ पे उसके लिए लिंक दे दिया है, ठीक है। ये जो भी पीडीएफ है मैं आपको थ्रू व्हाट्सएप और टेलीग्राम आपको शेयर कर दूंगा। अब थोड़ा सा मैं आपसे सिलेबस के बारे में बात कर लेता हूं, ठीक है। तो सिलेबस के लिए हम चलते हैं डायरेक्ट अपने जहां पर मैंने इन सारी चीजों को सॉर्ट करके रखा है। थोड़ा सा पहले वहां पे आपको समझा देता हूं, फिर बताता हूं कि आपको इस पीडीएफ को आप कैसे यूज करेंगे, ठीक है। देखिए, ये आपका एनवायरमेंटल साइंस का सिलेबस है। इसमें सारी चीजें आ जाती हैं आपकी, आपकी हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस, आपकी ज्योग्राफी, आपकी इकोनॉमिक्स और कुछ पार्ट आपका आता है जनरल साइंस का, ठीक है। ये सारी चीजों से मिलकर बनती है आपकी एनवायरमेंटल साइंस, यानी कि एसएसटी प्लस में आपकी जनरल साइंस, ठीक है। यानी कि जो सारी चीज़ें आपके एनवायरनमेंट से रिलेटेड हैं वो सारी आपसे पूछी जाएंगी, ठीक है। देखिए, चीज़ों को बांट के पढ़ना, चीज़ों को डिवाइड करके पढ़ना बहुत आसान होता है। तो हमने इस पूरे सिलेबस को आपके लिए डिवाइड कर दिया है, आपके पॉलिटिकल साइंस में, आपकी इकोनॉमिक्स, ज्योग्राफी, हिस्ट्री, इन सब में डिवाइड कर दिया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, अगर हम इस सिलेबस को देखते हैं तो पॉलिटिकल साइंस के आपके ये सारे टॉपिक हैं, जैसे primary institution of democracy, local bodies, ये सारा जो पोर्शन है आपका पॉलिटिकल साइंस का है, ठीक है। आगे हम बात करते हैं हिस्ट्री का बहुत कम है आपका पोर्शन, सिर्फ और सिर्फ तीन टॉपिक हैं, national freedom movement, cultural renaissance और सोशल रिफॉर्मर्स ऑफ इंडिया, ठीक है। और आगे हम बात करते हैं इकोनॉमिक्स के सिर्फ और सिर्फ दो टॉपिक हैं। और सबसे ज़्यादा जो पोर्शन है ना, जो आपको सबसे ज़्यादा पढ़नी है वो है आपकी ज्योग्राफी। ज्योग्राफी में आप देखिए natural calamities, transport and communication, natural resources, geography का आपका सबसे ज़्यादा सिलेबस है। आगे अगर हम देखते हैं तो साइंस में, साइंस ना कह के हम इसे कह सकते हैं जनरल साइंस, इसमें आपके सिर्फ तीन टॉपिक हैं, common disease and their prevention, deficiency disease and their prevention, communicable disease and their prevention, ठीक है। तो देखिए इन सभी चीज़ों के लिए ना मैंने आपके लिए आपके पीडीएफ लिंक बना दी हैं, यानी कि ये सारे चैप्टर NCERT में कहाँ पर दिए हैं, ठीक है। तो उसके लिए मैंने आपके लिए पीडीएफ बना दी है और बहुत ही ईजी वे में, बहुत इजी वे में माय डियर फ्रेंड्स, आप जब चाहे इन्हें ओपन करके पढ़ सकते हैं। मान लीजिए आप ट्रैवल कर रहे हैं, मेट्रो में हैं और मेट्रो में आपको एक से डेढ़ घंटा लगने वाला है, तो आप इन पीडीएफ को ओपन करके पढ़ सकते हैं और अपने Chapters को फिनिश कर सकते हैं। और ये मैं दोबारा कह रहा हूं कि ये मेरी गारंटी है, अगर आप इन NCERT को पढ़ के जाते हैं तो 20 में से 20 आप इजीली स्कोर कर सकते हैं। अब वापस आपको उसी पीडीएफ पे लेके चलता हूं कि उस पीडीएफ में आपके लिए और क्या-क्या दिया है। तो वापस आ गए हैं हम अपनी पीडीएफ पर। अभी जो आपने सिलेबस देखा, उस सिलेबस के अकॉर्डिंग पॉलिटिकल साइंस का जितना भी पोर्शन दिया है, आपको कौन-कौन से चैप्टर पढ़ने हैं ये मैंने आपके लिए बाइफरगेट करके रखा है। जैसे कि क्लास सिक्स के आपको ये Chapters पढ़ने हैं। अगर आप इंग्लिश में पढ़ना चाहते हैं तो इन लिंक पे आप क्लिक कर सकते हैं। हिंदी में मीडियम में पढ़ना चाहते हैं, हिंदी मीडियम पे आप क्लिक कर सकते हैं। मैं आपको बताता हूँ ये कैसे वर्क करेगा। जैसे आपको चैप्टर पढ़ना है व्हाट इज गवर्नमेंट, सरकार क्या है, सिक्स्थ क्लास का ये चैप्टर आपको पढ़ना है, ठीक है। तो अगर आप हिंदी मीडियम से हैं तो इस लिंक पे क्लिक कीजिए, ठीक है। तो आपका जो चैप्टर है, अभी हमने देखा सरकार क्या है, तो ये चैप्टर आपका ओपन हो गया, ठीक है। आप देख सकते हैं ये जो Chapters है ना, ये सारे आपके पॉलिटिकल साइंस के जितने भी टॉपिक आपके सिलेबस में दिए हैं वो सारे कवर करते हैं, ठीक है। तो पॉलिटिकल साइंस के लिए ये सारे चैप्टर सिक्स क्लास के कौन-कौन से चैप्टर हैं, सेवन्थ क्लास के कौन से हैं, एट्थ के कौन से हैं, नाइन्थ के कौन से हैं, टेंथ के कौन से हैं, ठीक है। ये सारे चैप्टर मैंने यहाँ पे दिए हैं। हिस्ट्री की बात करते हैं तो हिस्ट्री के भी ये सारे टॉपिक्स जो हैं यहाँ पे दे दिए गए हैं, ठीक है। अब आगे चलते हैं हम तो इकोनॉमिक्स के चैप्टर जैसे कि पॉपुलेशन हो गया, human development indicators हो गया, ये सारे चैप्टर के लिंक भी आपको यहाँ पे दिए हैं। आप इन चैप्टर को पढ़िए ज़रूर अगर आप स्कोर करना चाहते हैं 20 में से 20। हाँ, एक चीज़ और बताता हूँ, आपका 80 मार्क्स का सब्जेक्ट कंसर्न है ना, अगर आपने इसमें 70 स्कोर कर लिया, ठीक है, बाकी बचे आपके 70 नंबर का पेपर बचा, और उसमें अगर आपके 40 या 50 नंबर भी आ गए तो आपके लगभग 120 या 115 के आसपास मेरिट जाएगी, इससे ज़्यादा नहीं जा सकती, और ये बिल्कुल सेफ स्कोर है, ठीक है। तो कोशिश कीजिए सब्जेक्ट कंसर्न को अच्छे से प्रिपेयर कीजिए, क्योंकि उसका सिलेबस तो आपको दिया है ना, आपको बताया है कि आपको क्या पढ़ना है, तो इसकी तैयारी बहुत अच्छे से कीजिए, ठीक है। अब देखिए थोड़ी सी चीज़ें और दिख बता देता हूं आपको, जैसे कि कुछ ऐसे टॉपिक हैं जो कि मान लीजिए कुछ इधर दिए हैं कुछ उधर दिए हैं, जैसे 5 ईयर प्लान है, ठीक है, ये आपको पूरा टॉपिक नहीं मिलता है, ठीक है, NCERT में भी DISTRIBUTION, DENSITY, ग्रोथ ये आपको 11th में जाके मिलता है, तो इनको आप यूट्यूब से भी पढ़ सकते हैं। जस्ट इन टॉपिक को सर्च कीजिए, मैंने आपके लिए यहाँ पे लिख दिया है, ठीक है। बात करते हैं अब ज्योग्राफी की। देखिए ज्योग्राफी के अगर मैं बहुत सारे लिंक थे मैं उनको नहीं दे पाया हूँ, उसके लिए मैंने सिंपली काम क्या किया है, आपको सिक्स्थ के ये चैप्टर पढ़ने हैं, सेवन्थ के ये, एट्थ के ये, नाइन्थ के ये, टेंथ के ये, आप इन्हें इस लिंक पे जाके क्लिक करके पढ़ सकते हैं। कैसे, मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि मुझे चैप्टर पढ़ना है, सिक्स्थ क्लास का सेकंड चैप्टर पढ़ना है, ठीक है, तो देखिए मैं इस लिंक पे अगर क्लिक करता हूँ तो मेरे सामने NCERT की साइट ओपन हो जाती है और इसमें मुझे पढ़ना है सिक्स्थ क्लास का सोशल साइंस का ज्योग्राफी का द अर्थ आवर हैबिटेट, ये इंग्लिश में बुक का नाम है, और पृथ्वी हमारा आवास ये हिंदी में नाम है। तो जिसमें हिंदी मीडियम में पढ़ना है हिंदी मीडियम की बुक को क्लिक कीजिए, इंग्लिश मीडियम में पढ़ना है इंग्लिश मीडियम की बुक को क्लिक कीजिए। जैसे कि मान लीजिए मैं हिंदी मीडियम की बुक को क्लिक करता हूँ, पृथ्वी हमारा आवास, ठीक है। अब मैं गो पे क्लिक करता हूँ तो मेरे सामने ये सारे चैप्टर ओपन हो जाते हैं। मेरे को चैप्टर 2 पढ़ना है तो चैप्टर 2 मेरे सामने खुल गया है, ठीक है। इस चैप्टर को मैं जब चाहे तब पढ़ सकता हूं, ठीक है। आप मेरे सामने मेरी स्क्रीन पे देख सकते हैं। ग्लोब, अक्षांश एवं दिशांतर आपके बुक में दिया हुआ है, ठीक है। इस चैप्टर को आप यहां से डाउनलोड कर सकते हैं। यहां पे आप देख रहे हैं डाउनलोड का साइन है। डाउनलोड होने के बाद ये आपके फ़ोन में या आपके लैपटॉप में आ जाएगा, जब चाहे आप इसे पढ़ सकते हैं, ठीक है। मैं कोशिश करूंगा कि ज्योग्राफी के लिंक भी आपको दे दिए जाएं, जल्दी ही मैं इसके जो भी लिंक हैं आपके इस पीडीएफ में ऐड करके आपको सेंड कर दूंगा, ठीक है। देखिए आपको समझ में आ गया होगा कि आपको किस तरह से तैयारी करनी है। अब एक चीज़ और है आपकी पीडीएफ में, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। इस पीडीएफ में मैंने जितने भी मैंने अभी तक Chapters पढ़ाए हैं आपको और जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकते हैं वो सारे लिंक भी मैंने आपके लिए शेयर इसमें कर दिए हैं, ठीक है। देखिए ज्योग्राफी के नीचे मैंने आपके लिए दिया है important videos link for EVS MCQ. Mainly आपसे एमसीक्यू क्वेश्चन ही पूछे जाने वाले हैं। तो अब आप यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको नेशनल फ्रीडम मूवमेंट, ठीक है, ये आपको मैंने 4 से 5 वीडियो में पढ़ाया था। ये सारी वीडियोस के लिंक भी मैंने यहाँ पे दे दिए हैं और ये मैक्सिमम आपके लगभग 80% सिलेबस को कवर करती हैं, ठीक है। लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप NCERT को ज़रूर पढ़ें।
ठीक है, NCERT के बिना काम नहीं होने वाला, 20 में से 20 मैं कहता हूँ नहीं आने वाले। ठीक है, तो ज़रूरी है कि आप NCERT को पढ़ें और इन वीडियोस को भी आप देख सकते हैं। अब आपको ये भी बता देता हूं कि ये लिंक कैसे वर्क करेंगे। देखिए, जैसे लॉन्गिट्यूड एंड लैटिट्यूड, अक्षांश व देशांतर है, मैं इस वीडियो पे क्लिक करता हूं। ठीक है, मान लीजिए मुझे ये टॉपिक पढ़ना है तो मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो डायरेक्ट मेरे सामने ये लिंक ओपन हो जाता है। गाइज, ये जो पीडीएफ है आपको व्हाट्सएप पे और टेलीग्राम चैनल दोनों पे शेयर कर दी जाएगी। साथ के साथ मान लीजिए जिन बच्चों ने मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है, इस पीडीएफ का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा, आप उसे वहां से भी डाउनलोड कर सकते हैं। और साथ के साथ जो भी बच्चे मेरे चैनल पे न्यू हैं, ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, आप मुझे इस नंबर पे मैसेज कर दीजिएगा हाई लिख के और अपना नाम, मैं आपको अपने ब्रॉडकास्ट सिस्टम से जोड़ दूंगा ताकि ये पीडीएफ ऑलरेडी आपके पास पहुंच जाएगी। ठीक है, तो गाइज मेरी ये एक कोशिश है कि आप अच्छा पढ़ें और जो भी बच्चे मेरे से जुड़े हुए हैं, मैं चाहता हूं कि आप सिलेक्ट हों और आपका सिलेक्शन 100% और फर्स्ट लिस्ट में ही हो जाए। ठीक है, तो गाइज ये मेरी एक कोशिश है और खूब मन लगा के तैयारी कीजिए। 2022 में डेफिनेटली बहुत सारी वैकेंसीज KVS की आएंगी ही आएंगी। ठीक है, जैसा कि आपकी सेंट्रल गवर्नमेंट ने भी अनाउंस किया है कि वो बहुत सारी vacancy जल्दी ही भरेंगे। तो तैयारी करते रहिए और अच्छा पढ़िए, ऑथेंटिक पढ़िए। ठीक है, चलिए, thank you so much guys.